हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी टीचर माधुरी और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं नोमेनक्लेचर ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। ये जो टॉपिक है इसको हम फोर से फाइव लेक्चर्स में कंप्लीट करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का जो नोमेनक्लेचर है उसको समझने के पहले हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का जो कॉम्प्लेक्स है उसका स्ट्रक्चर समझेंगे। देखिए, कोई भी एक कंपाउंड है, जैसे हमने लिखा है सोडियम क्लोराइड, कोई भी एक कंपाउंड होता है उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक बना होता है वो कैटायन का और दूसरा होता है एनायन का। तो यहाँ पर सोडियम कैटायन है और क्लोरा-, क्लोरीन एक एनायन के फॉर्म में प्रेजेंट है। इसी तरह से जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स होते हैं उसमें भी दो पार्ट होते हैं, कैटायन और एनायन। लिखते हैं हम, एक कॉम्प्लेक्स में लिखा K two P T C L six, ये एक कंपाउंड्स लिखा है, ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। इसी तरह से एक कंपाउंड और मैं लिखती हूँ C O N H three whole five C L C L two, ये दोनों आपके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स हैं। यहाँ पर जो पार्ट स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर प्रेजेंट होता है उस पार्ट को कहा जाता है कोऑर्डिनेशन स्फीयर, और जो पार्ट इस स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर प्रेजेंट होता है उसको हम कहते हैं आयोनाइजेशन स्फीयर। यहाँ पर भी सेम है, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, अंदर का पार्ट, और बाहर का जो पार्ट है वो आयोनाइजेशन स्फीयर होगा। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो दो पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट हमेशा क्या होता है, कैटायन। हमको पता है किसी कंपाउंड का फर्स्ट पार्ट हमेशा कैटायन होता है और सेकंड पार्ट एनायन होता है। यहाँ पर भी फर्स्ट पार्ट कैटायन है और सेकंड पार्ट एनायन है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर पोटेशियम एक कैटायन है और अंदर का जो पूरा कॉम्प्लेक्स है वो एक एनायन है, मतलब यहाँ पर कॉम्प्लेक्स आयन प्रेजेंट है। इस कंपाउंड में हम देखें तो यहाँ पर जो स्क्वायर ब्रैकेट है उसके अंदर का पूरा पार्ट एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, तो ये एक आपका कॉम्प्लेक्स कैटायन है और जो एनायन है वो एक सिंपल एनायन है। तो हमने ये सीखा यहाँ पर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में एक कोऑर्डिनेशन स्फीयर होता है जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर होता है और एक आयोनाइजेशन स्फीयर होता है जो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर होता है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर जो एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं उनकी। यहाँ देखिए जो फर्स्ट एलिमेंट है पोटेशियम, ये तो आयोनाइजेशन स्फीयर में है, जो अंदर है उसकी बात कर लेते हैं, अलग से लिखते हैं। अंदर वाला जो एलिमेंट है वो मैंने लिखा इस तरह से P T C L six square bracket के अंदर है। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर का जो फर्स्ट एलिमेंट होता है वो होगा आपका सेंट्रल मेटल आयन। क्या कहेंगे उसको?
ये एक मेटल आयन होती है, सेंटर में होती है, इसलिए हम इसको सेंट्रल मेटल आयन कहते हैं। उसके बाद इस सेंट्रल मेटल आयन से कुछ ग्रुप जुड़े हुए होते हैं, उन ग्रुप्स का कोई भी नंबर हो सकता है। ये जो ग्रुप्स हैं इनको कहा जाता है लीगेंड्स। क्या कहते हैं? लीगेंड्स। तो हमें ये समझ में आया कि कोऑर्डिनेशन स्फीयर में एक सेंट्रल मेटल आयन प्रेजेंट होती है। जो सेंट्रल मेटल आयन है वो एक टाइप की मेटल है। यहाँ पर ये मेटल होती हैं ट्रांजिशन मेटल्स, मेनली ये ट्रांजिशन मेटल्स होती हैं और यहाँ पर लीगेंड प्रेजेंट होते हैं। लीगेंड्स वो कंपाउंड हैं जिनके पास लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं डोनेट करने के लिए। अगर हम इस एग्जाम्पल में देखें हमारे, तो यहाँ पर जो कोबाल्ट है वो एक सेंट्रल मेटल आयन है। जो अमोनिया है, कितने अमोनिया है यहाँ पर? फाइव अमोनिया है, ये लीगेंड है। इसी तरह से जो क्लोरीन प्रेजेंट है वो भी लीगेंड की तरह ही यहाँ पर प्रेजेंट होगा। I hope students आपको इतनी बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का नॉमेनक्लेचर पढ़ेंगे और उसके रूल्स पढ़ेंगे और कैसे नेमिंग करते हैं वो पढ़ेंगे। Thank you students.